अगर कोई इंसान किसी का खून कर दे तो उसे फासी या उमर कैद की सजा सुनाई जाती है लेकिन कोई डेड़ बोड़ी किसी का खून करे तो उसे कौन सी सजा होगी ओ तुको जरा क्या एक डेड़ बोड़ी खून कर सकती है हाँ जी फ्रेंट्स एक मरा हुआ इंसान भी किसी का खून कर सकता है एक बर पुलिस को मर्डर केस में दो डेड़ बोडिस मिली जिसमें एक शक्स का खून दूसरे ने गला दबा कर किया था सबी सबूत भी उस दूसरी डेड़ बोडी के खिलाफ थे लेकिन जब टेस्ट हुए तो एक बड़ी हरानी की बात सामने आई जिस शक्स ने गला दबाया था उसकी देथ तो दो दिन पहले ही हो चुकी थी फिर आखिर एक मरा हुआ इंसान किसी को गला दबा कर कैसे मार सकता है इस रहसे का खुलासा किया और फॉरंसिक डोक्टरस ने उन्होंने बताया डेड़ बोडी ने खून किया नहीं बलकि इससे खून करवाया गया है उन्होंने बताया जिसको गला दबा कर मारा गया है उसे मरते समय बहोश कर दिया गया था फिर उसके पीछे उस dead body को रखा गया उसका हाथ आगे वाले शक्स के गले में लपेट दिया गया क्योंकि जिसने गला दबाया था उसकी death को 24 गंटे से जादा हो चुके थे इसलिए उस body ने decompose होना शुरू कर दिया उसकी मास पेशियां सुकरने लगी जिससे आगे वाले का गला दबने लगा क्योंकि आगे वाला शक्स बिहोस था इसलिए उसने बचने की कोशिश नहीं की और गला दबने की वज़ा से उसकी मोत हो गए तो देखो फ्रेंड्स गलत काम करने वाले जिन्दा इनसान को क्या मुर्दों को भी नहीं छोड़ते हैं